नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tech World पे। अक्सर मैं जो वीडियो बनाता हूँ वो स्पेशली रहता है सेलर्स के लिए, जो नए सेलर्स हैं या जो एग्जिस्टिंग काम कर रहे हैं फ्लिपकार्ट के साथ, मीशो के साथ या फिर अमेज़ॉन के साथ, ऑलरेडी वो सेल कर रहे हैं और उनको उसमें लॉस हो रहा है रिटर्न से रिगार्डिंग। और मेरा मोस्टली फोकस रहता है सेल बढ़ाना, तो सब बता देंगे आपको कि सेल कैसे बढ़ेगा, लेकिन सेल करके प्रॉफिट कमाना वो मेन चीज़ होता है कि आप प्रॉफिट कमा पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो मेन ई कॉमर्स इंडस्ट्री ऐसी है जिसमें सबसे ज़्यादा लॉस होता है आपको रिटर्न से, क्योंकि आपका ऐड चला दोगे, प्रमोट कर दोगे या किसी भी तरीके से आप सेल तो ज़रूर ला सकते हैं, लेकिन रिटर्न पे आपका कोई नियंत्रण नहीं है। कस्टमर्स, सभी कस्टमर्स नहीं, क्योंकि अगर सभी कस्टमर फ्रॉड हो जाएंगे तो ये इंडस्ट्री ही बंद हो जाएगी। लेकिन कुछ कस्टमर्स, कहते हैं ना कि तालाब में एक ही मछली गंदा करती है, उसी तरीके से कुछ कस्टमर्स हैं जो कि बहुत फ्रॉड करने लगे हैं। और मेरे आप चैनल पे वीडियो देखोगे तो अक्सर मैं रिटर्न्स पे ज़्यादा फोकस करता हूँ, क्योंकि लॉस वहाँ से होता है। अब हम लोग के कंडीशन में हम लोग ब्रांडेड शूज़ बेचते हैं, branded clothing, branded inner wear, सब कुछ ब्रांडेड बेचते हैं, जिस पे मार्जिन 20 से 30% का होता है। उसमें कमीशन भी पे करना होता है, लॉजिस्टिक भी बेयर करना होता है, रिटर्न भी झेलना पड़ता है। और अगर हम लोग रिटर्न पे नियंत्रण नहीं करेंगे तो लॉस खाते हैं। जैसे कि रेड चीफ का शूज़ हम लोग बेचते थे थे वर्ड इसलिए क्योंकि अब हम लोग बेचना बंद कर दिए। बहुत सारे वीडियो आप लाइन से देखेंगे चैनल पे, बहुत सारे वीडियो हैं रेड चीफ के, जो कि बहुत रेड चीफ का जूता गया, उसमें यूज्ड अंडरवियर आया और फ्लिपकार्ट वाले उसको कैंसिल कर दिए, उसका एसपीएफ नहीं दे रहे हैं। मतलब क्या कहें, महीने महीने के लाखों लाखों रुपए का नुकसान झेला गया है। और बहुत बड़े सेलर नहीं हैं तो इतना नहीं झेल सकते थे हम लोग, रेड चीफ को उठा के बंद कर दिए। अब आज के डेट में फ्लिपकार्ट पे ही बहुत से ऐसे सेलर हैं जो कि गड़बड़ प्रोडक्ट बेच रहे हैं, स्पेशली आगरा के सेलर जो कि रेड चीफ के नाम पे रेड चीफ का लोकल लोकल बेचते हैं, बिना किसी मतलब कोई ऑडिट नहीं हो रहा है, ना फ्लिपकार्ट पे कुछ, ना फ्लिपकार्ट पे, मतलब किसी भी साइट पे कुछ नहीं हो रहा है, लगातार वो बिके जा रहे हैं।
आज एक रिटर्न मिला है ई कार्ड से, कोरियर रिटर्न है।
वो भी कोरियर रिटर्न है।
इसका मैं ऑर्डर आईडी आपको बोल रहा हूँ, O D one two zero two seven zero seven six five nine three eight zero four two triple zero. ये चारों ओर से अभी पैक्ड है, बंद है। अभी हम इसको फ्लिपकार्ट की सेलर ऐप पे स्कैन करते हैं और देखते हैं कि इसमें एक्चुअल में गया क्या प्रोडक्ट था। जैसे कि ये स्कैन हो गया है, आप देख सकते हैं इसमें रेड चीफ का आर सी उन्नीस पचहत्तर रश नौ नंबर का शूज़ गया था, जिसकी वैल्यू थी तीन हज़ार चार सौ पैंतीस रुपये। रेड चीफ का शूज़ इस पैकेट में कहीं से कहीं तक कोई नहीं बता सकता है कि ये रेड चीफ का शूज़ होगा। ये मेरी एक मुट्ठी में बंद हो गया है, मतलब देखने से पहले ही समझ में आ रहा है कि ये शूज़ नहीं है। ये इवन रुमाल भी निकला है तो बड़ी बात है इसके अंदर। अभी हम इसको ओपन कर दे रहे हैं। अगर बिलेवर्ड एस पी एफ टीम के लिए मैं इसको ओपन करने जा रहा हूँ।
जो अपने सेलर्स के हितों का बहुत ध्यान रखती है। ये यूज्ड अंडरवियर आया है इसमें। ये आप इसको किस तरह से ई कार्ट वाले जस्टिफाई कर सकते हैं, ये ई कार्ट वाले ही बताएंगे। कोरियर रिटर्न यूज्ड अंडर, इसका तो क्लेम भी मैं नहीं कर पाऊंगा। Thank you E cart for so nice memories.
आज मैं रिटर्न का फिर वीडियो लेकर आया हूँ। और अक्सर कस्टमर कहते हैं कि आपको कैसे पता कि ये फर्जी प्रोडक्ट आ रहा है, आपको कैसे पता कि अब बिना खुले कैसे बता सकते हैं। एक वीडियो मेरा काफ़ी वायरल हुआ है, शॉर्ट्स वीडियो है, तो बहुत सारे कमेंट आते बद्दे बद्दे कि आपको कैसे पता क्या है, जूता है, यूज्ड है। अरे भाई, अगर मैं ये प्रोडक्ट सेल कर रहा हूँ, ये शूज़ है, तो मुझे इसकी वेट का पता है ना कि मैं कितने का मेरे जूते का वेट है। तो जब ये वेट इसका कम हो जाएगा, टेपिंग अलग से हो जाएगी, तो मुझे पता ही चल जाएगा कि इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ है। लेकिन जब हद से ज़्यादा हो जाता है, और उसका वीडियो इसलिए शेयर कर देते हैं क्योंकि बहुत से नए दुकानदार हैं जो इस लाइन पे आ रहे हैं, या बहुत से जो मैन्युफैक्चरर हैं छोटे मोटे वो आ रहे हैं, तो उनको पता होना चाहिए कि इसमें लॉस भी होता है। आज एक रिटर्न आया, वेल बहुत अच्छे से इसको मैंने देखा, ये जॉकी का स्वेट शर्ट है, ठीक है, रिसीव कर लिया गया और इसका ऑलरेडी ओपन है, ये नहीं कि अभी पता चला हो। इस कंडीशन में देखिए हम लोग को वेट के अकॉर्डिंग भी ले लिए थे, लेकिन पता नहीं चला कि इसमें है। खोले भी तो ये एकदम सही लगा क्योंकि इसमें जॉकी का यही गया था, जॉकी का स्वेट शर्ट गया था और उसमें रिटर्न भी स्वेट शर्ट आया है और यहाँ जॉकी लिखा भी है, ठीक है। इसमें फॉल्ट कहाँ है, इसके साथ ये भी है, मतलब जो इनके ब्रांडिंग होती है, टैग भी दिया गया और कलर भी लगभग सेम था। जब इसको क्वालिटी चेक किया गया तब इसकी फर्स्ट सबसे पहले तो डिज़ाइन जॉकी में कहीं पे आप देखेंगे जो पीछे बीच में ब्रांडिंग दी गई है, ये चीज़ लिखा है, ये नहीं लिखा रहता। सेकंड टैग, टैग यहाँ से ब्रेक है, तोड़ा गया है। ये जूम करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये तोड़ा गया है, ठीक। तो ये जॉकी नहीं है तो ये कैसे आ गया, यहाँ पे इनका लेबल कैसे लगा है? तो कस्टमर ने क्या फ्रॉड किया, ओरिजिनल प्रोडक्ट से ये लेबल निकाल दिया, यहाँ से इसको स्टिचिंग किया है और इसका प्रूफ मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि अभी जितने ब्रांडेड प्रोडक्ट होते हैं या नॉन ब्रांडेड, उसमें एक लेबल यहाँ होता है, एक लेबल ये नीचे होता है। ये देखिए, ये किसी दूसरे कंपनी का है, फोर्ट कॉलिंस का, ये फोर्ट कॉलिंस का है और ये जॉकी का है। तो यहाँ से ये पकड़ में आया, इतनी मतलब इतने मतलब एक
इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास।
इतने तेजस्वी लोग हैं कि फ्रॉड कैसे कर रहे हैं। कोई टेलर से या घर में ही सिलाई मशीन से टैग निकाल के ऊपर का लगा दिए, ये टैग तो सिंपली तोड़ी जा सकता है, लेकिन यहाँ का वो काटना या हटाना भूल गए। फिलहाल डिज़ाइन तो हम लोग पकड़ ही लेते हैं, अब कोरियर वाला इस चीज़ को कभी नहीं पकड़ पाएगा, वो तो बस टैग देखा, यहाँ देखा, लेके चला आया।
तो ये अजीबो गरीब का मतलब ये अलग ही लेवल की चोरी है। तो यही शेयर करना था आपके साथ कि अगर कोई स्पेशली क्लोथिंग में सेल कर रहा है, ब्रांडेड प्रोडक्ट सेल कर रहा है, जिसका मार्जिन 20 परसेंट से कम है, अब जैसे इसकी एमआरपी जो है तेरह निन्यानवे और अब जो रेट बढ़ के आ रहा है पंद्रह निन्यानवे का हो गया, यानी सोलह सौ का सीधे सीधे घाटा हो गया। अब इसका एस पी एफ करेंगे, S P F ninety nine point nine nine percent chance है कि इसका एस पी एफ फ्लिपकार्ट वाले अप्रूव नहीं करेंगे। और ये जो भाई साहब थे जहाँ ये प्रोडक्ट गया था, मैं उनका नाम नहीं बता सकता, बस एड्रेस बता सकता हूँ। ये टेलीग्राम मोरांगी सब डिस्ट्रिक्ट गोलाघाट आसाम, आसाम से ये केस हुआ है। तो ऐसे ऐसे कस्टमर्स भी हैं और कस्टमर बोलते हैं कि कुरियर वाले चोरी करते हैं, सेलर फ्रॉड करता है। सेलर 99% फ्रॉड नहीं करता, क्योंकि उसको अपना बिजनेस बढ़ाना है। या जैसे हम ही हैं, इतने सारे प्रोडक्ट लेके बैठे हैं ऑनलाइन के भरोसे, तो हम क्यों एक दो मतलब चौदह पंद्रह सौ का प्रोडक्ट गलत भेज के क्यों अपना बिजनेस या रेटिंग ख़राब करेंगे। हम लोग तो लॉस झेलते हैं कि चलो एक लॉस आया, एक रिटर्न आया, उसको बियर किया जा सकता है। जब हद से ज़्यादा हो जाता है जिसमें कोई सुनवाई नहीं होती तो उस चीज़ को हम लोग डिलिस्ट कर देते हैं, जैसे रेड चीफ कंडीशन में किया है कि चार चार हज़ार के जूते के लॉस हो रहे थे, लाखों रुपए पर डे हर महीने का नुकसान होता था, तो वो नॉन बियरेबल था। तो जब तक प्रॉफिट थोड़ा बहुत भी आता है, दो चार परसेंट दस परसेंट तक आता है, तो बिजनेस कंटिन्यू रहता है, नहीं तो उसको बंद कर दिया जाता है। होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। तो ऑनलाइन में सेल करने से पहले ये सब वीडियो जरूर देखिए। धन्यवाद।